वेलकम वीवर्स मैं आज आ गे हूँ विद्धी गुरूप का और एक प्रोजेक्ट लेके जिसका नाम है विद्धी का हेरिटेज जो कि जोका मेट्रो स्टेशन से ओल्ली 15 मिनिट का डिस्टेंस में पड़ता है और डिएच रोट यानि कि डामन आनवा रोट से ओली 15 मिनिट का डिस्टेंस में पड़ता है तो चलिए देख लेते हैं कि जोका मेट्रो स्टेशन से हम लोग प्रोजेक्ट तक कैसे आ सकते हैं कि जोका में आ सकते हैं तो आप लोग अगर हावडा श्यालता या आप लोग एरपोट होके आते हैं तो आपको डायमन हरवा जाने वाला है या फिर रायचक जाने वाला कोई भी बस से आप लोग हम लोग का प्रोजेक्ट तक आ सकते हैं हम लोग का साड़े 300 भीगा में जमीन में हम लोग का ये पूरा प्रोजेक्ट है जहाँ पे आपको प्लोट तो अवेलेबल मिले गाई और उसके साथ साथ हम लोग का बंगलो भी है जहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको कोलकाता मेरी मिलेगा जो की पोर्तुगीज बेस बंगलो है जिसमें पोर्तुगल का जो है टच मिलेगा आपको सारा जो बंगलो है वो एक ही तरह का होगा पोर्तुगीज थीम का उपर बेस करके तो ब में आप लोगों को पूरा प्रोजेक्ट में जो हम लोगों का प्लॉट एवेलेबल है प्लॉट के बारे में मैं आपको सारा जानकरी दूंगी तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते इस प्रोजेक्ट में यह अम लोगों का जो आप जगा देख पा रहे हैं यह हम लोगों का जो प्रोजेक्ट का existing customer रहेगा उनको मिलेगा जो का metro station तक आने जाने के लिए service मिलेगा और यह हम लोग का parking lot तक आपको पहली बता है यह जो आप देख सकते हैं यह है हम लोग का clock tower यह हम लोग का अभी office है जहाँ पर in future आपको gym मिलेगा आपको community hall मिलेगा cafeteria मिलेगा यहां पर और मेरा इधर आप gate का right side में आप देख सकते यह जो है यह हम लोग का 24 7 security room है जो की आपको इधर waiting lounge भी मिलेगा तो चलिए जो प्रोजेक्ट का अंदर जाते हैं और हम लोग का क्या कि आपको amenities मिलेगा उसके साथ भी हमें आपको जानकरी देती जाओने तो जैसे कि आप लोग देख सकते कि हम लोग का parking lot का सामने एक अच्छा सा एक mountain भी है इधर और यहां पर हम लोग का 56 amenities दिया जाएगा जिसमें से आपको क्लाब community hall swimming pool gym और playground senior citizen park fishing zone children's park यह सब बहुत कुछ आपको amenities मिलेगा जिसमें से आभी हम लोग का children's park जो है आप मेरा पीसे आप आ सकते जिख सकते यहां पर children's park है वह already बन चुका है और जो हम लोग का fishing एडिया है वो भी हम लोग का इदर बन चुका है यहां पर जितना आप बोड़ देख सकते यह बोड़ जो है यह सब amenities का बोड़ है इधर आप मेरा right hand side में देख सकते हैं यहां पर हम लोग का children's playground है यहां पर जूला गगेरा भी दिया हुआ है जूले के लिए और मेरा left hand side में यह हम लोग का fishing zone fishing pond है यहां पर आप लोग fishing करते हैं यहां पर आप लोग देख सकते पूरा बंगलो का पूरा ओवर विव दिया हुआ है पूरा same based बंगलो बनेगा ऐसा ही जैसे आप लोग देख सकते पोर्तुगल theme based बंगलो तो यहां पर हम लोग का जो बंगलो ही वह चार selection में divide दिया हुआ है यहां पर देखिए दिया हुआ है Amadello वहां पर दिया हुआ है देखिए वार में लो और धनीचे दिया हुआ है Rosa और यहां पर देखिए लारेंजा तो यह चार चार सेक्षन में हम लोग का बंगलो डिवाइड रहेगा क्योंकि यह सेम तरह का देखने में होगा तो उसको पैचान भी देना जरूरी है कि तो इसलिए यह चार सेक्षन में इसको डिवाइड किया जाएगा तो अभी हम लोग का में रोट पे तो इधर से देख सकते हम लोग लोग आये हैं अंदर से अब लोग को हम अमेनिटी दिखाएंगे बोलके इधर से आया है अभी यह जो आप देख सकते हुदर सीकुरिटी है वहां पर हम लोग का में एंट्रीगेट है तो एंट्रीगेट से आते ही हम लोग को इधर 30 फीट का रस्ता मिलेगा यहां पर आने ज यहां पर देख सकते हैं मेरा राइट हैंड साइड में यहां पर एक बंगलो हम लोग का अंडर कॉंस्ट्रक्शन भी है तो बंगलो का मैं नया वीडियो आपके साथ शेयर करूंगी जिसमें मैं बंगलो का पूरा ओवर व्यू विट इनफॉर्मेशन के साथ आप लोग को दूंगी तो यहां पर आज मैं आप लोग को सी प्लॉट का जो है वो दिखाओंगी तो आप लोग देख सकते हैं यहां पर बाइलेन पूरा हम लोग का रेडी भी हो गया है आधा दोनों तरफ इधर 30 फीट का और इधर भी हम लोग का 30 फीट का जो किसी बंगलो के लिए है इधर पूरा बंगलो बनेगा यह जो आप पूरा देख रहे हैं यह पूरा इलाके में हम लोग का पूरा बंगलो बनेगा और वो जो है वो हम लोग का वाच्ट आवार है जिसमें से पूरा आपको पूरा प्रोजेक्ट का व्यू मिलेगा यह हम लोग का 30 फीट का जो रस्त इसका उपर आपको दिखाई दे रहा है यहां पर आप लोगों का जिल दिखाई दे रहा है यहां पर आप लोगों को भी दिखाई दे रहा है यह हम लोगों का होगा बोटिंग जोन यहां पर आप लोग जो हम लोगों का कस्टोमर रहेगा इग्जिस्टिंग कस्टोमर लोग को इधर बोटिग कर पाएगा यहां पर फूरावरवैली नेहां करो अपर इधर दीकषा किया हुआ है रेडी तु मूब ब्लॉक भाउख है यहां पे रेडि तु मूब हम लोगका प्लॉट है जाहांEst purple लोगका दो अधाय कथ्षा दॉठा और थीन जो डिखाय रहा है पूरा पेर वोग कौन से ऐसे हम लोग का सबच्द करके आप तो यहां पर भी देखेंगे पूरा डीमार्केशन किया हुआ है हम लोग का यह भी आम लोग का आपको 30 फीट रोड जो है वो मिल जाएगा यहां पर यह सीधा जो रस्ता जा रहा है वो डीज रोड से कनेक्ट होगा तो हम लोग का यह भी एक गेट बनेगा उसके बाद जो जम आप उधर से भी आ जा सकते हैं क्योंकि सारे 300 विगा जमिन में कभी एक गेट नहीं हो सकता है तो यह सीधा और गेट आपको मिलेगा यहां पे भी देखिए है पूरा रेडी टू मूवड यह सब आप जो देख यहां पर काम चल रहा है यह साब रेडी टू मूवड प्लोट चै आप आईएगा तो मेरा स्क्रिन पर नंबर जा तो प्रोजेक्ट जो विजिट कीजिए और हम लोग का पूरा ये जो है ये प्लोटिंग सेक्षन है जो आप लोग इधर इस साइट में भी आप लोग देख पारे है ये बाइलेन हो रहा है हम लोग का इधर हम लोग का अठ्राफिट का बाइलेन हो रहा है ये पूरा हम लोग का प्लोटिंग सेक्षन आप देख पारे है पूरा इधर से भी और इधर से भी और ये जो आप सीध कि आपको दिया जाएगा पूरा प्रोजेक्ट का जो है वो मैंने आपको दे दिया थो पहले इसमें से कुछ जो हम लोगों का आमेनिटीस आफ लोगों को दिया जाएगा जो कि उसमें से कुछ मैंने आपको पहले दिखा दिया है वीडियो का स्टार्ट में आपको लेक, चिल्डेंस प्लेग्राउंड, पूल, जीम, CCTV, सीक्यूर्टी, वाल बाउंडर ये सब तो आपको मिले गाई common में और इसमें साथ साथ भी आपको 56 amenities मिलेगा और इसमें से आपको minimum ज services के लिए और जानकारी के लिए, आप मेरा number 16 स्क्रीन पर उसमें आप कॉल करके और जानकारी के लिए कॉल कर सकते और आप देखने के लिए। अगर आप को जानकारी चाहिए तो मेरा वीडियो का नीचए कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं